हेलो दोस्तो मैं हूँ अभिशेक और गैजट यूज के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वावित करता हूँ आज हम करेंगे रिव्यू मी एर प्यूरिफायर 3 का जो की नया एर प्यूरिफायर है शामी की तरफ से और यह एलग्जा के साथ तो काम करता ही है इसमें नए फीचर भी हैं तो सबसे पहले करते हैं इसको आउन वह भी इसको बिना चुए एलग्जा टर्न आउन मी एर प्यूरिफायर 3 तो चलिए शुरुबात करते हैं इसके रिव्यू को तो दोस्तो इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ू मैं आपको बता देना चाहता हूं कि फिलाल यह एर प्यूरिफायर ऑन है और इसकी अवाज आप बिल्कुल भी नहीं सुन सकते हैं मैं इसके लिए माइक बिल तो बिल्कुल भी बताने चलता है कि यह चल रहा है इसमें आपको नया तारह का फैन जो है मिल रहा है अगर हम बात करें पुराने वाले वर्जन से इसे कंपेर करें तो यहां पे कुछ नए फीचेस हैं उनके बारे में सहसे पहले बात कर लेते हैं मी एर प्यूरिफायर 3 ब प्रेस करके इस एर प्यूरिफायर को 3 different modes में चला सकते हैं यानि कि high speed में auto mode में और night mode में तो basically depending की आपकी air quality कैसी है उसके हिसाब से आप इसको अलग-अलग speed पर operate कर देते हैं और ऐसे में जो highest speed है उसमें definitely noise जादा है अगर हम बात करें और चीज़ों की तो यहां पर filter भी change है इसका और filter जो है HEPA filter class 13 है थोड़ा सा और बहतर है HEPA filter आपको इस air purifier में मिल रहा है लेकिन अभी भी यह carbon activated filter नहीं है जो basically bad order होता है आपके घर में उस चीज़ को यह clean नहीं कर सकता है यानि कि वो smell remove नहीं होगी ल और भी बहतर तरीके से filter होंगे क्योंकि यहां पर आपको बहतर हेपा filter पुराने वाले से comparison में मिल रहा है इसी के साथ यहां पर एक और feature है इस air purifier का और यहां पर पीछे की तरफ मिलता है आपको तो यहां पर बटन दिया गया है जो पहले भी आपको देखने की मिलता था इ आपी display नहीं देखना चाहते हैं तो उस case में display को आप इस तरह से off कर सकते हैं बात करें अगर clean delivery air rate की यानि की CADR तो वो इसका और भेतर हो गया है अभी यहां पे 380 meter cube पर आर के साथ से यह जो है चल जाता है यानि की और ज्यादा बढ़िया है और 22% better है compared to me air purifier 2S जो की पहल fan जो है और efficient है air को pull out करने में अब इसके नए fan design की वज़े से आपको एक बहतर speed से हवा मिलती है और वो शांत भी रहता है तो इसलिए इसका top part है उसको basically full fan component बना दिया गया है आप देख सकते हैं कि इसका design ऊपर से कुछ इस तरह कर दिखता है कि इसमें आपको पूरा mesh मिलत है और हवा और भी बहतर जरीके से जादा निकल के आती है इस नए design की वज़े से तो दोस्तों अब दिखाते हैं इसका filter किस तरह पे change हुआ और filter को remove करने के लिए आपको यहां पे जो bracket दिया गया है उसको कुछ इस तरह से push करना है and then you have to pull it अगर यह air purifier चल भी रहा है तो इस time पर यह automatically off हो जाएगा जैसे ही आप यह component जो है यहां पर खोलते हैं और इसके बाद यहां पर आपको छूटा सा जो है scrap दिया गया है जिसके through a purifier के filter को इस तरह से remove कर सकते है and this is how it will come out तो यह है इसका filter यानि कि जो air purifier है उसका filter थोड़ा से different है और यहां पर कुछ filter यूज हो गया और कितना वह बचा हुआ है अब देखा जाए तो यह filter बहतर इसलिए भी है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं कि यह और ज्यादा dense है यह filter और ज्यादा sturdy feel हो रहा है साथ इसाथ अंदर की तरफ आपको metal mesh मिल जाता है हलाकि इसके black color को देखके आप यह ब जालना है और जो भी filter आप खरीद रहे हैं चाहे वह carbon activity filter भी अगर आप खरीद रहे हैं तो अगर आप यह टेप लगा देंगे तो वह filter भी इसके साथ चल जाएगा otherwise RFID के ना होने की वज़े से शायद air purifier काम ना करे किसी बी और filter के साथ जो कि बिल्कुल ऐसा ही बना हुआ ह हाला कि यह filter कोई बुरा नहीं है definitely smoke वगरा को या फिर bad order को आप ठीक नहीं कर सकते हैं इस air purifier से क्योंकि यह carbon activity filter नहीं है और build quality और durability के साथ से मैं कह सकता हूँ कि यह जो air purifier है यह और भी बहतर हो गया है साथ यह साथ और जादा efficient हो गया है और filter पे भी आप देख सकते हैं कि जो quality of plastic है वो काफी अच्छा है finishing काफी बढ़िया है और बिल्कुल solid feel होता है filter यह सब देखते वे मैं कह सकता हूँ कि एक solid product हो गया है और काफी durable भी है और लंबे समय तक भी है चल जाएगा air purifier के back side पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको laser particle sensor मिल जाता है जो कि basically sense करता है हवा के अंदर किस तरह के particles हैं और उनको clean करने के लिए सक करता है air खासतों से यहाँ पे तो एक तरह से यह intelligent component है purifier का जो कि यह पता लगाता है कि किस तरह की air है और इसके basis पे आपको data मिलता है कि उस air के अंदर कितना अच्छा उसका level है यानि कि क्या उसका AQY है air quality index कैसा है वो आपको यहाँ पे दिखता है इसी sensor की वज़े से तो दोस्तों यहाँ पे इस air purifier के अपको यह cable मिल जाती है जो कि तकरीबन 1 meter से थोड़ी सी और बढ़ी है तो तकरीबन 7 meter की cable आपको मिल जाती है which is again not change क्योंकि पिछले purifier में भी ऐसी ही cable आती थी इस से थोड़ी सी तो मुझे लगता है कि थोड़ी सी cable बढ़ी हुई है which is always good तो दोस्तों यह था हमारी तरफ से quick review me air purifier 3 का और अब इस air purifier को बंद कर देते हैं बिना चुए Alexa turn off me air purifier 3 तो इस तरह से यह बंद हो गया है अब आप लोग बताए कि आप लोगों के क्या queries है क्या questions है और लिग दीजिए नीचे comment section में और इस तरह के और वीडियो के लिए चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को like कीजिए जैहिन वंदे मात्रम